हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 28 अक्टूबर दिन बुधवार सन 2020 आश्विन माह शुक्ल पक्ष संवत 2077 तिथि द्वादशी है, प्रदोष का व्रत है, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद, राहु काल 12 से 1:30, दिशाशूल उत्तर पूर्व दिशा। आइए दर्शकों, आज हम आपसे बात करते हैं श्रीयंत्र और अंबिका यंत्र के महत्व की। आप में से बहुत लोग इसका महत्व जानना चाहते हैं, बहुत लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं। श्री यंत्र की सबसे पहले हम बात करते हैं। श्री यंत्र यंत्र राज कहलाता है, यंत्रों का राजा होता है श्री यंत्र। अष्टलक्ष्मी, दसम महाविद्याएं, नाना भांति की विशेष प्रकार की शक्तियां श्री यंत्र में वास करती हैं। भगवान शिव, भैरव, नाना भांति के देव श्री यंत्र के अंदर वास करते हैं। श्री यंत्र आदि शंकराचार्य से पूजित है और कहने का भाव कि शिव शंकर वास करते हैं, नाना भांति की शक्तियां वास करती हैं। कहने का तात्पर्य कि जो साधक श्री यंत्र की साधना करता, श्री यंत्र को पंचोपचार प्रतिदिन उनका पूजन करता है, षोडशोपचार पूजन करता है, या जिन्हें श्री यंत्र की श्री चक्र की विद्याएं नाना भांति की आती हैं वो करते हैं, तो उन्हें समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है। श्री यंत्र अपने आप में चमत्कारिक महायंत्र कहलाता है। दूसरी बात, किसी भी यंत्र की विशेषता, किसी भी यंत्र की चैतन्यता और किसी भी यंत्र का आपके घर की ओरा को विकसित करना, आपके भाग्य में बदलाव लाना, ये तभी संभव होता है जब यंत्र शुद्ध प्रणाली से बना हो, शुद्ध तरीके से बना हो, ब्राह्मणों के द्वारा बना हो। अब देखो भाई, जो जिसका काम है वो उसी को फबता है। ये आपको ये बात प्रैक्टिकली माननी पड़ेगी। जो ब्राह्मण से मतलब जो उस यंत्र की प्राण प्रतिष्ठा करनी जानता हो।
अब श्री यंत्र, मैं अपनी बात बताता हूँ। हमारे यहाँ श्री यंत्र जो है, लंबे समय से हम भोजपत्र के ऊपर हमारे विद्वान ब्राह्मण बनाते हैं, फिर उसका यज्ञ होता है, पूजा पाठ होती है, प्राण प्रतिष्ठा, सारी चीज़ें होकर के यंत्र तैयार किया जाता है। भोजपत्र भोज नाम का वृक्ष होता है जिसकी छाल इसमें प्रयुक्त की जाती है, जो देखने में बड़ी पतली पतली उसकी छालें निकाली जाती हैं और अगर इसको फ्रेम करा दिया जाए तो जल्दी से ये ख़राब नहीं होता। कई कई वर्षों तक, बीस बीस पचास वर्षों तक ये एज it is बना रहता है, ये ख़राब नहीं होता। बाकी भाई देख रेख भी होती है, कहीं आप उसे सीलन में रख दें, पानी में रख दें, हर समय पानी का प्रयोग करें उस पर, तो वो अच्छा नहीं रहता। इसीलिए हम अपने संस्थान से जो भी यंत्र बनाते हैं वो शुद्ध भोजपत्र शुद्ध माना जाता है। भोजपत्र के ऊपर उसका निर्माण करते हैं और उसके बाद उसको फ्रेम आदि करा करके आप तक पहुंचाते हैं। श्री यंत्र महालक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है, लेकिन श्री यंत्र के साथ बैठ करके हमें समय देना होता है। श्री यंत्र के समक्ष हमें yantra ki sadhana करनी होती है। अब श्री यंत्र के सामने बैठ करके हमें क्या करना होता है? जो साधक पढ़े लिखे नहीं हैं, जो साधक बहुत अच्छे से मंत्र वगैरह नहीं जानते हैं, तो वो केवल धूप दीप और कोई भोग नैवेद्य आदि प्रतिदिन श्री यंत्र को महालक्ष्मी का स्वरूप समझ करके अर्पण करते रहें। और ओम श्रीम श्रई नमः, क्या ओम श्रीम श्रई नमः, केवल इतने से ही मंत्र का जाप करते रहें तो आपको रिद्धि सिद्धि वृद्धि की प्राप्ति होगी और आपको आशीर्वाद मिलेगा। अब यहाँ एक चीज़ और मैं अपने सभी विशेष साधकों से करना चाहता हूँ कि बहुत लोग हमें मिसगाइड करते हैं। वो कहते हैं कि आप इस प्रकार की प्रार्थना करते हो, मंत्र पढ़ते हो, ऐसे कैसे लक्ष्मी आ जाएगी, कहते हैं ना। और ख़ास तौर से वो लोग ज़्यादा कहते हैं जिनका अपने धर्म से कोई वास्ता नहीं होता। तो देखो, प्रेयर हो, प्रार्थना हो, वो हर धर्म में अपने अपने हिसाब से की जाती है। सभी धर्म में, कोई ऐसा धर्म नहीं है, सभी अपने अपने धर्म में प्रार्थना करते हैं। कोई धन के लिए, कोई मन के लिए, कोई शरीर के स्वास्थ्य के लिए, कोई किसी चीज़ के लिए, किसी न किसी चीज़ के लिए सभी अपने अपने धर्म के हिसाब से, अपने अपने मंत्रों के हिसाब से, अपने अपने भगवान की प्रार्थना करते हैं, करते हैं ना। तो सबकी प्रार्थनाएं अपने अपने हिसाब से भगवान स्वीकार करते हैं। तो ऐसे ही हम भी अपने धर्म के हिसाब से अपने यंत्रों की पूजा करते हैं, हम वृक्षों की पूजा करते हैं, हम अपने भगवान की पूजा करते हैं। तो ऐसी बात नहीं है, यदि आपको पूजा विधि विधान अच्छे से आता है, अच्छे तरीके से आप करते हैं, श्रद्धा से आप करते हैं, भक्ति भाव से आप करते हैं, तो उसका फल आपको मिलता ही मिलता है।
ये मैंने इसलिए बात कही कि वो लोग जो जिनका कोई मतलब नहीं है, वो लोग कह देते हैं ऐसे कैसे हो सकता है। हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है? आप अगर किसी चीज़ को अच्छे से करेंगे उसका फल आपको मिलेगा ही मिलेगा। एक कुएं से पानी खींचते रहिए, उसकी मेड़ पे भी रस्सी का निशान छप जाता है। किसी खेत में नाभी रास्ता हो और उस पर चलते रहिए तो पगडंडी बन जाती है। ऐसा नहीं है, अच्छे से कोई चीज़ की जाए तो उसका बहुत अच्छा लाभ मिलता है। अब देखिएगा, श्री यंत्र का कई प्रकार से श्री यंत्र को पूजा जाता है। तो ये सोने चांदी पर भी बनता है, क्रिस्टल पर भी बनता है, लेकिन क्रिस्टल पर इसे मशीन बनाती है, सोने चांदी के पत्थरों पर भी इसे मशीन बनाती है। तो कई बार यदि उसमें अंक या कोई ऐसी चीज़ें इंग्लिश के शब्दावली आ जाती है तो उसका जो महत्व है वो नष्ट हो जाता है। कई बार कोई द्वार गलत बन जाए, कोई कोण त्रिकोण गलत बन जाए तो उसका महत्व नष्ट हो जाता है। इसीलिए एक ज़माना था कि जब यंत्र की रचना हाथ से की जाती थी, ये ज्यामिति रचनाएं होती हैं। ऐसे विश्व में अनेकों उदाहरण हैं जो ज्यामिति के तरीके से बहुत सारी चीज़ों का उन्होंने निर्माण किया है और वो अद्भुत कार्य करती है। तो यंत्र जो हैं एक ज़माने में, पहले ज़माने में और आज भी ऐसे बहुत लोग हैं, हम अपने संस्थान की बात करते हैं, ये सारे हाथ से बनाए जाते हैं। अब जैसे श्री यंत्र है, श्री यंत्र के त्रिकोण फीटी रख के, फीटा रख के, पैमाना रख के खींचे जाते हैं, मतलब है सारा वो हाथ से ही, और ये बड़ा ही इसका विशेष लाभ होता है श्री यंत्र का। अब अधिक विशेष लाभ के लिए, अत्यधिक विशेष लाभ के लिए हमें क्या करना होता है वो मैं आपको बताता हूँ। अब बहुत लोग खुश हो जाते हैं कि हम बाज़ार गए, बाज़ार से हम श्री यंत्र इतना सा छोटा सा ले आए, रख लिया, लाभ तो हुआ नहीं, उसका लाभ नहीं होगा। छोटा सा क्रिस्टल का बीस पचास सौ रुपया का रख लिया, लाभ तो हुआ नहीं, नहीं होगा। क्यों? उसकी उतनी, उसमें प्राण नहीं है, उसमें उतनी कैपेसिटी नहीं है। तो आप या तो बड़ी बड़ा इतना बड़ा श्री यंत्र बनवाइए, लाइए, बाज़ार से ही लाइए भले ही, लेकिन उसे किस पे लाइए? तांबे के पतरे पे लाइए, पीतल के पतरे पे लाइए, तब उसका विशेष लाभ मिलेगा। और फिर उसके सामने बैठ करके उसके विधि विधान किसी से पूछिए, फिर उसकी पूजा करिए, ज़रूर आपको लाभ होगा। अब जो हम श्री यंत्र आप लोगों तक भेजते हैं, बहुत लोगों ने इस बार नवरात्र में श्री यंत्रों की अपने लिए प्राण प्रतिष्ठा कराई है, वो अब भेजे जाएंगे इकतीस तारीख के बाद। और बहुत लोग अब दीपावली के लिए दोनों तीनों यंत्रों की प्राण प्रतिष्ठा करा रहे हैं, वो उसके बाद भेजे जाएंगे। अब जब हम आपको यंत्र भेजते हैं तो ऐसी एक पुस्तक भेजते हैं साथ में। अब देखो इसमें कितनी कमाल की बातें हैं।
इसमें हम सबसे पहले एक महालक्ष्मी का अद्भुत मंत्र देते हैं जो आपको पढ़ना होता है। उसके बाद हम इसमें लक्ष्मी स्तोत्रम देते हैं और लक्ष्मी जी के बहुत ही अद्भुत एक सौ चौरासी नाम इस पुस्तिका में हम देते हैं। और एक जो सबसे दुर्लभ है वो है कमला स्तुति। अगर रोज़ समय ना मिले तो कमला स्तुति केवल शुक्रवार की संध्या को पढ़ लेनी चाहिए श्री यंत्र के सामने। कुछ इसके आपको छंद पढ़ के सुना देता हूँ। धन अग्नि स्वरूप है, धन वायु स्वरूप है, धन वसु देवता स्वरूप है, धन इंद्र स्वरूप है, धन बृहस्पति स्वरूप है, धन वरुण देवता है, धन अश्वनी कुमारों का स्वरूप है, वह धन मुझे प्राप्त हो, जिससे मेरे स्त्री पुत्र पौत्र आदि परिवार के शरीर में उन सब देवताओं का निवास हो। एक आधा और सुना देता हूँ कहीं से भी। पुत्र, पुत्र का पुत्र, धन धान्य, हाथी घोड़े गाय बैल रथ वाहन, यह सब मुझे दो। अब हाथी वाहन से मतलब वाहन आजकल के तो जो मोटर गाड़ियां हैं। हे भगवती, तुम प्रजा की माता हो, अतः मुझे दीर्घायुषी करो, मुझे दीर्घायु होने का वरदान दो। बहुत अच्छे अच्छे इसमें कमला स्तुति में वो हैं और बहुत ही बढ़िया इसका लाभ मैंने देखा है। विष्णु की पत्नी क्षमा, स्वरूप देवताओं की अधिष्ठात्री अक्षमा देवी, माधव की अत्यंत प्रिय माधवी, विष्णु की प्रिय सखी और अच्युत स्वरूप विष्णु की वल्लभा, ऐसी भगवती लक्ष्मी देवी को मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ। तो ये इतनी बढ़िया स्तुति है कि अगर आप शुक्र के शुक्र इसे कमला स्तुति के पढ़ें तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि भगवती की कृपा उस व्यक्ति पर, उस घर पर अवश्य बरसती है। अब हम जब कोई काम ये इसमें से हम पूरी पुस्तक नहीं पढ़ सकते भाई भाई, तो इसमें से खास खास चीज़ें जैसे कमला स्तुति रोज़ पढ़ लो, भगवती के एक सौ चौरासी नाम पढ़ लो, इतना भी समय नहीं है तो हमने इसमें एक अति दुर्लभ भगवती के मंत्र दिया है, उसे आप एक माला कर लो तो श्री यंत्र का आपको बहुत ही बहुत विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। अब इसमें मैंने लिखा भी है, जिनके पास ये किताब पहुंचेगी, ये पुस्तक यंत्र के साथ ही दी जाती है। श्री यंत्र के नौ मुख्य भाग हैं, साथ ही श्री यंत्र के 43 त्रिकोण हैं। आपको नॉलेज भी थोड़ी बहुत इसमें मिल जाएगी श्री यंत्र की। और दूसरी बात, कब इसको रखना है, कैसे करना है, सारी चीज़ें हमने श्री यंत्र के बारे में इसमें बताई हैं। और जो साधक श्री यंत्र की यंत्र, श्री यंत्र तो यंत्रों का राजा कहलाता है, यंत्र राज ये कहलाता है। तो जो साधक भगवती लक्ष्मी की कृपा अपने घर में चाहते हों, वैभव चाहते हो, सुख चाहते हो, कौन नहीं चाहता इन सब बातों को, तो श्री यंत्र अपने घर में पधारे। लेकिन श्री यंत्र की साधना अति आवश्यक है। अब आप सोचिए कि घर में यंत्र रख लें, पूजा वूजा करनी ना पड़े, फिर भूल जाइए आप, फिर आपकी सोच आपके साथ है। तो मैं इसीलिए कहता हूँ, जो साधक हमारे संस्थान से श्री यंत्र की प्राप्ति चाहते हो तो वो केवल साधना भी जरूर चाहें कि शर्मा जी जब हमें भेजेंगे तो हमें उसकी कुछ ना कुछ साधना करनी पड़ेगी। या कहीं से भी आप मंगाते हैं, किसी से भी आप लेते हैं, तो उसका साधना मार्ग जरूर लीजिए आप श्री यंत्र का, नहीं तो उतना आपको बेनिफिट नहीं होगा। बैटरी भी है, एक बार दुकानदार चार्ज करके दे देता है, उसके बाद तो चाहे मोबाइल की बैटरी हो या इन्वर्टर की बैटरी हो, वो चार्ज हमें खुद करनी पड़ती है ना। तो ऐसे ही यंत्र जो होते हैं वो आपको पूरे ब्राह्मण लोग जो भी देंगे प्राण प्रतिष्ठित करके देंगे, और उसके बाद उसमें समय समय पर चैतन्यता आपको प्रदान करनी होती है, और वो होता है मंत्र साधना के माध्यम से। अब एक कैटेगरी और है जो मंत्र साधना आदि नहीं कर सकते या जो हिंदी नहीं पढ़ सकते, तो वो केवल इस यंत्र के सामने मानसिक स्थिति से धूप दीप दें, क्यों उनकी मजबूरी है, उनको पढ़ना नहीं आता, तो वो केवल धूप दीप देंगे तो भी भगवती की कृपा उन पर बनेगी। एपिसोड काफ़ी बड़ा हो जाएगा। अंबिका यंत्र के बारे में, सूर्य यंत्र के बारे में कल मैं बताऊंगा, और कल उसकी एक अंबिका यंत्र की एक ऐसी विशेषता जो शायद आपको कभी पहले किसी ने ना बताई हो, कल बताई जाएगी। तो आइए साधकों, सबके लिए श्री यंत्र का निर्माण हमारे यहाँ हो ही रहा है, और बहुत लोग कहते हैं थोड़ा कॉस्टली है, तो देखो भाई ये चीज़ें कॉस्टली होती हैं। क्यों? ब्राह्मण लोग होते हैं, पूजा करते हैं, प्राण प्रतिष्ठा होती है, यज्ञ होती है, और फिर और भी बहुत सारे ऐसे खर्चे हो जाते हैं फ्रेमिंग वगैरह के, तो इसीलिए ये सब चीज़ें कॉस्टली थोड़ी सी बन जाती हैं। और यदि सोने चांदी के पतरे में बनाएंगे तो, तो लाखों रुपए में इनका खर्चा आ जाता है। इसलिए हम लोगों ने एक मध्यम रास्ता निकाला है कि श्री यंत्र का निर्माण भोजपत्र के ऊपर किया जाए। और बहुत ही यदि आप चाहते हैं कि साहब इतनी तो हम पॉकेट अलाउ नहीं करती है, देखो सबकी पॉकेट अपने अपने हिसाब से होती है, तो फिर मैं आपको एक राय दूंगा कि आप इस दिवाली पर पीतल का या तांबे का बड़ा सा बड़ा सा लाना और भारी लाना, जिसके अक्षर साफ ना हो, मिटे ना, मतलब कभी आप जैसे साफ करते हैं, वॉश करते हैं, तो वो अक्षर कई बार धूमिल पड़ जाते हैं। तो उसमें जो कोण है, त्रिकोण है, और जो उसमें शिव और दुर्गा की जो स्थिति छिपी हुई होती है, जो उसके द्वार होते हैं, और ख़ास तौर से जो उसमें लिखावट होती है, वो धूमिल नहीं पड़नी चाहिए। बस ये आप इस चीज़ का ध्यान रखें। तो आप इस दीपावली पर वो ला करके आसपास के किसी ब्राह्मण से प्राण प्रतिष्ठा भी करा सकते हैं। और यदि भोजपत्र पर आपको चाहिए तो हमारे संस्थान में आप संपर्क कर सकते हैं। दीपावली तक श्री यंत्र का निर्माण हमारे संस्थान में होता रहेगा। आइए साधकों, जुड़ते हैं आज की ध्यान साधना में भगवती लक्ष्मी स्वरूपा भगवती दुर्गा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी वापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। अभी दर्शकों को व्यक्तिगत रूप से हम दिल्ली में नहीं मिल पा रहे हैं। अपनी जन्म पत्रिका या किसी भी रूप में आप हमसे कोई परामर्श चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। अभी केवल टेलीफोनिक परामर्श ही दिया जा रहा है, यानी कि कॉल अपॉइंटमेंट का ही सिस्टम अभी सुचारू रूप से हमारे संस्थान में चल रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।